हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Archana. Welcome to my channel Foodship. आज मैं बताने वाली हूं नान के लिए परफेक्ट आटा किस तरीके से बनाएं और कितनी देर के लिए रखें, आटे में क्या-क्या मिलाएं कि जो नान है एकदम मार्केट जैसा तैयार हो। तो उम्मीद करती हूँ ये रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आएगी। और यकीन मानिए, आपने अगर पहले कभी भी नान घर पर नहीं बनाया है तो ये वीडियो देखने के बाद एक बार ज़रूर ट्राई करें। नान जो है बहुत ही अच्छा बनकर तैयार होगा। इसमें मैंने बताया है कि आटे में आप क्या-क्या मिलाएं और कितनी देर के लिए रखें कि जो आटा है एकदम परफेक्ट तैयार हो जाए। तो आइए देखते हैं इसे। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक, share और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो आइए देखते हैं नान के लिए एकदम परफेक्ट आटा किस तरीके से बनाएं। नान बनाने के लिए मैंने 500 ग्राम मैदा लिया है, एक चम्मच इसमें बेकिंग पाउडर, एक चम्मच चीनी, वन फोर्थ छोटा चम्मच बेकिंग सोडा, एक छोटा चम्मच नमक और दो चम्मच तेल डालकर पहले अच्छी तरह मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद अब मैं इसमें डाल रही हूँ दही। एक कप दही का इस्तेमाल किया है मैंने 500 ग्राम मैदा में। बस मिक्स कर लेते हैं पहले। अब इसे मिक्स करने के बाद हम इसका आटा तैयार करेंगे गर्म पानी से। उससे क्या है, जो ये नान का जो डो है ना, आटा है, ये बहुत ही अच्छा फर्मेंट होगा। बस आटा मैंने तैयार कर लिया है। एक बार हल्का सा ऑयल लगा देते हैं इसके ऊपर। बस ये आटा तैयार हो चुका है। अब इसे हमें रखना है फर्मेंट होने के लिए। तो अच्छी तरह पहले इसे कवर कर लें। अब हम इसे किसी गर्म जगह पर रख देंगे चार से पाँच घंटे के लिए। तो नान बनाने का जो डो था वो बहुत ही अच्छी तरह फर्मेंट हो चुका है, आप देख सकते हैं। बस एक बार हल्का सा गूंथ लेते हैं इसे। बस अब छोटी-छोटी लोइयां बना लें। नान जो है ज़्यादा मोटा नहीं बनाया जाता है, पतला ही बनाया जाता है और पतला नान बहुत ही टेस्टी लगता है। बस थोड़ा सा आटा स्प्रिंकल करें और पतला सा बेल लें। मैं आपको एक नान बनाकर दिखाती हूँ कि किस तरीके से बनाते हैं।
बस अब इसके ऊपर हम पानी लगाएंगे। आप चाहें तो थोड़ा सा कलौंजी और या सेसमी सीड्स भी लगा सकते हैं, जो कि देखने में अच्छा लगता है। धनिया पत्ती भी लगाकर आप बेल सकते हैं, देखने में बहुत ही अच्छा लगता है। तो इसे बनाने के लिए मैंने पहले से ही तवा गरम कर लिया था। तो जो पानी वाला हिस्सा है ना, उस तरफ से हम तवे के ऊपर डालेंगे और जब एकदम से इसके ऊपर बबल्स आ जाएं तो इस तरीके से हम सेकेंगे, जिस जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। बस नान बनाना बहुत ही सिंपल होता है और खाने में तो ये बहुत अच्छा लगता है। और वैसे भी घर में अगर आप मार्केट की चीज़ें बनाकर खिलाते हैं ना बच्चों को, बच्चे बहुत खुश हो जाते हैं और अपने को भी बहुत अच्छा लगता है। बस ये हमारा नान बनकर तैयार हो चुका है, जिसे कि मैंने सर्व किया था बटर चिकन के साथ। तो बस इसी तरीके से सारा नान बनाकर तैयार कर लेंगे। तो कैसी लगी आपको ये रेसिपी? उम्मीद करती हूँ बहुत पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, share करें अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.